हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं हिंदी से संबंधित प्रैक्टिस सेट। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम रोज़ एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर आते हैं। आइए देखते हैं। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द है। ऑप्शन है ए एकत्र, बी नीरस, सी मंत्रिमंडल, डी योगीराज। तो इसमें से जो अशुद्ध शब्द है वह मंत्रिमंडल है, ऑप्शन सी, क्योंकि मंत्रिमंडल ना होकर मंत्रिमंडल होता है। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द है, तो हमें इसमें अशुद्ध शब्द देखना है। तो जो वीणा है वह शुद्ध है, वाष्प शुद्ध है, सिंदूर शुद्ध है, जो साप्ताहिक है यही हमारा अशुद्ध शब्द है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि साप्ताहिक ना होकर के साप्ताहिक होता है। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द है, तो ईश्वरिया, अनुकूल, आशीर्वाद, ये सारे हमारे शुद्ध शब्द हैं। नक्षत्र हमारा अशुद्ध शब्द हो जाएगा। नक्षत्र चूंकि नक्षत्र इस तरीके से नहीं, इस तरीके से नक्षत्र होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वह डी होगा। निम्नलिखित में से आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो आग का पर्यायवाची वायु सखा, यह भी आग का पर्यायवाची, हुतासन, विभावसु, यह सारे आग के पर्यायवाची हैं, और जो आग का पर्यायवाची नहीं है वह विपथगा है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से इच्छा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो इच्छा का पर्यायवाची शब्द यातना या इच्छा का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो आइए देखते हैं पानी का पर्यायवाची अंबु, मेघपुष्प, नीर, ये सारे पर्यायवाची पानी के हैं, बाकी सर जो है या पानी का पर्यायवाची नहीं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से घर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो पावक घर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, बाकी सदन, शीला, निकेतन ये सारे घर के पर्यायवाची कहलाते हैं। विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों को कितने भेद हैं? तो उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द के चार भेद हैं। रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? तो रचना की दृष्टि से शब्दों के तीन भेद हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। संज्ञा के कितने भेद हैं? तो संज्ञा के पांच भेद हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विकारी और अविकारी शब्दों के कितने भेद हैं? तो विकारी और अविकारी शब्दों के आठ भेद हैं। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? तो इनमें से कुलीन शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण शब्द है। यथा समय, यथा समय समास है। तो आपको पहले भी बताया है कि जिसमें उपसर्ग लगा हो वह वह समास जो है अव्ययीभाव समास कहलाता है। तो इसमें यथा जो लगा हुआ है यह आपका उपसर्ग लगा हुआ है, तो यह आपका अव्ययीभाव हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रत्येक समास है, तो प्रत्येक में कौन सा समास है? इसमें भी हमारा प्रति उपसर्ग लगा हुआ है, इसलिए हमारा यह अव्ययीभाव समास हो जाएगा। तिरंगा है, तो आइए देखते हैं तिरंगा क्या है। इसमें से कौन सा समास है? कर्मधारय समास है या बहुव्रीहि समास है या द्वंद्व समास है? तो आप लोग जवाब दीजिए प्लीज़। तो तिरंगा हमारा तीन रंगों का समूह अर्थात तिरंगा, तो यह हमारा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो कवि का स्त्रीलिंग रूप कवयित्री है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सूर्य का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो सूर्य का स्त्रीलिंग रूप सूर्या है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पेड़ से फल गिरा, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? तो गिरा, पेड़ से फल गिरा या घर से लड़का निकला या कोई भी चीज अगर अलगाव की स्थिति होती है तो वह हमारा अपादान कारक कहलाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह बी अपादान हो जाएगा। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, तो इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है? तो वह वृक्ष, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटा, यानी वृक्ष कुल्हाड़ी क्या साधन के रूप में प्रयोग कर रहा है। तो जब हम कोई चीज़ को साधन के रूप में प्रयोग करते हैं तो वह हम करण विभक्ति होती है हमारी। माँ ने बच्चे को सुलाया, इस वाक्य में को किस कारक की विभक्ति है? तो माँ ने बच्चे को सुलाया यानी कर्ता ने कर्म को, तो ये हमारा बी, यहाँ पर ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप अध्यापिका हुआ। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो नायक का स्त्रीलिंग रूप नायिका है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप महाशनी होगा या महाशयी होगा या महाशया होगा या महाशयी होगा। तो महाशय शब्द का स्त्रीलिंग रूप महाशया होगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे महोदय का महोदया होता है वैसे ही महाशय का महाशया हो जाएगा।
नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप नेत्री हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप दात्री हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप इंद्राणी है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। इया का उच्चारण स्थान क्या है? तो यहाँ का उच्चारण स्थान तालु है, इया, यानी ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। छोटा ऊ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? तो आप ऊ बोलिए, देखिए कहाँ से आपका ध्वनि निकलता है, ऊ, तो ऊ ओष्ठ से निकला, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका ओष्ठ। समुच्चय का सही संधि विच्छेद क्या है? तो समुच्चय का सही संधि विच्छेद सम धन उत धन आय, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। सूर्योदय का सही संधि विच्छेद क्या है? तो सूर्योदय का सही संधि विच्छेद सूर्योधन उदय या सूर्य धन उदय या सूर्य धन उदय या इनमें से कोई नहीं। आप लोग जल्दी से जवाब करें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सूर्य धन उदय, सूर्य धन उदय, ये कहाँ है? ऑप्शन सी, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। महेंद्र का संधि विच्छेद क्या है? तो महेंद्र का संधि विच्छेद महोधनीन्द्र, महेधनीन्द्र या महाधनीन्द्र। तो महेंद्र का संधि विच्छेद हो जाएगा महाधन इंद्र, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्या आप जा रहे हैं, क्या में कौन सा निपात है? तो क्या शब्द में निपात देखते हैं, अवधारण बोधक है या प्रश्न बोधक है, तो आधार बोधक है या तुलना बोधक। तो जैसा कि शब्द से ही पता चल रहा है क्या आप जा रहे हैं, यानी पूछा जा रहा है, यानी क्वेश्चन किया जा रहा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा बी हो जाएगा प्रश्न बोधक। मैं भी यह जानता हूँ, इस वाक्य में भी में कौन सा निपात है? तो मैं भी मतलब जोर दे रहा है, यानी बलदायक निपात होगा इसमें, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। झूठ मत बोलो, इस वाक्य में मत, तो मत निषेध मना कर रहा है, तो यह झूठ मत बोलो इस वाक्य में मत कौन सा निपात है? तो मत यह निषेध बोधक हो जाएगा। तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, इस वाक्य में तक कौन सा निपात है?
तो तुम्हें राम के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, इसमें बलदायक निपात है। पशु पक्षी ही अपना हित समझते हैं, इस वाक्य में ही कौन सा निपात है? तो पशु पक्षी ही, तो ही इसमें बलदायक निपात हो जाएगा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। काश आज वर्षा होती, इस वाक्य में काश कौन सा निपात है? तो काश विस्मयादिबोधक निपात है। जैसे काश आज वर्षा होती, काश मैं पास हो गया होता, काश मुझे नौकरी मिल जाती, तो अगर ऐसे शब्द आते हैं तो यह विस्मयादिबोधक शब्द होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निपात कितने प्रकार के होते हैं? तो निपात नौ प्रकार के होते हैं। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.